केजी अप चेप्टर टू के रिलीज डेट को लेकर हुआ बहुत बड़ा खुलासा मिस्टर तरन अदर्स जो एक बहुत बड़े क्रिटिक्स है उन्होंने किया एक बहुत बड़ी अपडेट जानिये अखिरिकार क्या रिपोर्ट आई है केजी अप चेप्टर टू से जुरी हेलो नमस्कार स्वागत है आपके अपने चैनल में वैल बात करें मिस्टर तरन अदर्स जेक बहुत बड़ी क्रिटिक्स है उनके ऑफिसियली ट्यूटर अकाउंट पर उन्होंने एक पोस्ट करके जहनकारे दिया है कि केजी अप चेप्टर टू रिलीज डेट अपडेट मतलब इस फिल्म के रिलीज डेट को लेकर कुछ अपडेट सामने आई है जो आखिरकार इस फिल्म के परडिशर इस फिल्म के डिरेक्टर के बीच काफी सारे बाते चल लही है बलकुल आप लोगो बता दू कि एजी अप चेप्टर टू के मेकर्श द्वारा काफी सारे अप प्लानिंग किये जा रहे हैं इसके रिलीज डेट को लेकर तो फाइनली आखिरकार तरण अदर्स दे एक बहुत बड़ी अपडेट ये दी है कि ये फिल्म 9 सेप्टेंबर साल 2020 इसी साल 9 सेप्टेंबर के दिन ये फिल्म रिलीज हो सकती है मगर ये एक फाइनल रिलीज डेट नहीं बलकि इस पर भी अभी विचार किया जा रहा है बिल्कुल आप लोग को बता दू कि मिश्टर तरण अदर्स ने आखिरकार 9 सेप्टेंबर के दिन ये बताई है कि ये फिल्म में रिलीज होगी मगर ये डेट भी फाइनल नहीं है इसलिए क्योंकि अभी भी परडिशर के बीच इस फिल्म के रिलीज डेट को लेकर काफी सारे बात ये चल लही है क्योंकि आप लोग जानते हैं कि देश में जिस तरह के कुरूना के महल थे और ये फिल्म सबसे दमदार सबसे खतरनाक फिल्म होने वाली है और आप लोग भी जानते हैं कि ये फिल्म इतनी दमदार होने वाली है ये फिल्म को लेकर जितनी बात चल लही है सोचल मीडिया पर वो काफी गजब का है क्योंकि इस फिल्म के एक छोटी सी टीजर ने 200 मिलियंस प्लस का रेकॉर्ड रच दिया था और मैं आप लोग को बताना चाहूंगा कि इस फिल्म से जुरी कि ये फिल्म को लेकर मिश्टर तरंदर्स ने इस तरह का जहां तक रिपोर्ट जारी करके और अपनी ट्यूटर हैंडल पर इसको पोस्ट किया है साथ में जह तक रोकिंग स्टार यास का लिए संदार तगराशा, एक संदार तसवीर भी साधा किया है फांस के साल जो चैप्टर वन से जुरी वह जह तक तसवीरे हैं, वो नजारे हैं वहल बात करें चैप्टर तू को लेकर तो सभी फांस को इंतिसार है और चैप्टर 2 के रिलीज डेट को लेकर जो आखिर का 9 सेप्टेंबर के दिन जो रिलीज डेट बताई गई है वो अभी फाइनल नहीं है बलकि इस पर भी अभी जहां तेक बतलाब किये जाएंगे वेल बात करें जो आप लोग सोच रहे थे कि आखिरकार ये फिल्म 16 जुलाई के दिन ये फिल्म आने वाली है तो आप लोग को बता दू कि आखिरकार इस पर अब कुछ नहीं कहना है क्योंकि अभी बहुत सारे बाते चल नहीं हैं मेकर्स के बीच और प्रोडिसर के बीच वेल डेखते हैं आगे और कोई नहीं रिपोर्ट आती है तो मैं आप लोग को जनकारी ज़रूर दूँगा क्योंकि ये फिल्म बहुती दमदार और बहुती गज़ब के होने बाली है वेल अपने अपना डियेक्शन जरूदे इस वीडियो के नीचे कमेंट से में साथ में इस वीडियो को लाइक करें सेयर करें के जी अब चेप्टर टू से हर एक जूरी रिपोर्ट पाना चाहते हैं तो कर लीजे इस चैनल को सिस्क्राइब और साथ में बैल आइकन प्रेस जरू कर ले इस से आने बाली हर एक अपडेट की नोडिफिकेशन आप लोग को बैक टू बैक मिलता रहेगा वैल आप लोग का क्या कहना है इस रिलीज डेट को लेकर क्या लगता है इस फिल्म को कब रिलीज करना चाहिए और कब रिलीज जातक करने की बात हो सकती है इस पर अपने अपना रियाक्शन जरू देश जाएगेगा क्योंकि ये फिल्म 16 जुलाई के दिन ही रिलीज होने वाली थी इसके बारे मेकर्स ने पहले ही अनॉसमेंट की जाए चुकी थी मगर अब इस पर डेट बदलाव किये जाएंगे